वुड का अस्तमाल, past form of will के लिए करते हैं, ठीक वैसे ही जैसे can का code, make a might और shell का should इस्तमाल करते हैं, तो जहाँ पर statement starting में ही past में हैं, वहाँ पर will की जगह would prefer कीजेगा, would को आप past habit दिखाने के लिए भी इस्तमाल करते हैं, तो जू चीज़ें past की habit दिखा सकती हैं, used to की सहाय आता से लिखे गए काफी statements को would से भी लिखा जाता है, I used to go to school जाया करता था, I wouldn't go to school जाया करता था, polite form of request करने के लिए भी would का इस्तमाल किया जाता है, आप क्या लेना चाहेंगे? नमस्कार, this is Kapil Dev Sharma and I once again welcome you to my YouTube channel English by Kapil Dev Sharma, this is the 15th video of verbs in English, लेकिन इससे पहले मैं आपको नाउन पूरी पढ़ा चुका हूँ, separate भी list है, एक बार चैक कर सकते हैं, pronoun, adjective, articles, verbs की, अलग-अलग playlist है, एक बार playlist section में जाकर check कर लिजगा, vocabulary के लिए भी idiom phrases, one words और आपके root words की सहता से vocab को कैसे आद रखा जा सकता है, की अलग playlist है, एक बार vocabulary की playlist चेक कर सकते हैं, और अगर आप मेरे channel पर किसी examination purpose से हैं, तो RC, Parasambles और close test, और unseen passage की भी अलग-अलग reading comprehension की playlist है, एक बार वहाँ पर जाकर भी practice कर सकते हैं, verbs का ये 15th video है, एक बार quick recall जो verbs में हमने अभी तक पढ़ा, in the very first video, introduction and types of verbs in English, किस तरह helping verb में इन verbs को बाटा जाता है, उसके बाद एक कुपिक करने के बाद, second video में use of transitive and intransitive verbs in English, और आपको समझाया, कि क्यूं transitive को transitive कहते है, और बहतर होगा उस statement में उसका function क्या है, ना कि उसका नाम रटके कि ये transitive होती है, ये intransitive होती है, उसके बाद 3, 4, 5 videos में आपको mark किया most confusing verbs in English, most important verbs in English, चाहे वो बोल चाल की भाशा के लिए हो, या फिर किस exam में अकसर error detection पूछा जाना हो, इसके बाद next videos में use of primary auxiliaries, जिन does, did, done, doing, and have, have, had, had, having, and has, और उसके बाद model verbs start किया, आपको define किया, models express mood, कोई भी model किसी statement में grammatical form कम काम करने का नजरिया बहतर दिखा सकती है, और इतनी models अभी तक पढ़ा चुका हूँ, may and might पढ़ा दिया है, अलग video है, check कर सकते है, can and could पढ़ा दिया है, एक video must, should and ought to का detail म use of will and shell, कहाँ पर spoken के terms में will use करते हैं, कहाँ ही के साथ shell लिखा जाता है, etc, और last video use of used to का mark किया था, जिसमें उसके सारे forms आपको mark किये थे, यह 15th video है, we'll be talking about use of would in English in this video, हाँ जी, English में would का استعمال किस तरह किया जाता है, यह मैं इस video के सारे आपको समझाना चाहूँगा, काफी ल exam में कम, इकलाइन बोल देता हूँ, नैतिक बोल चाल की भाशा में, spoken में बहुत काम आता है, तो यह आप सभी के लिए informative रहेगा, I'm pretty sure, कुछ words जिनसे मैं start करना चाहूँ कि would का استعمال कहां करते हैं, तो मैं यहाँ से start कर लेता हूँ, जिस तरह में का might past हो जाता है, can का could हो जा जाता है, वैसे ही will का would भी हो जाता है, तो very first glance, सब जानते हैं कि will का past from would है, अगर मुझे sentence present में लिखना है, तो मैं वहाँ पर will इस्तमाल कर लूँगा आगे, लेकर अगर sentence की starting ही past में है, narration, he said to me, past में है, तो आपको याद होगा will का would हो जाता है, details बाद में, examples बाद में, first glance use of past form of will को हमेशा would लिखा जाता है, एक आपने पढ़ा होगा बुक से, जोसको मैं बहुत डीटेल में अभी समझाओंगा, कि past की habit दिखाने के लिए भी would का ही इस्तमाल करते हैं, तो हाँ सर्व बुक में लिखा है, past की habit के लिए would करते हैं, क्यों, कैसे, समझाईए जरा, अ आपको बाखु भी मिल जाएगा, polite form of request दिखाने के लिए भी would का इस्तमाल किया जाता है, अक्सर please के combination के साथ, यार वो पानी का glass उठा दोगे, please, जैसे हमने could का इस्तमाल पढ़ा था, please के combination के साथ, जो polite form of request दिखा सकता है, आप में लिए glass पानी दा सकते हैं, यह मेरी आप से request है, तो would you please help me कुछ ऐसे examples के साथ, would English में wish भी दिखाता है, किसी काम को करने की इच्छा कह दीजगा, मैं कुछ पूछना चाहूंगा, future है, लेकिन I will like to ask something or say something, ना, I would like to say something, I would like to say something, I would like to say something, I would, ना के I will, और last but not the least, English में would, subjective form भी दिखाता है, यह क्या है, आप बहुत ज जाता है, past की hypothetical conditions को, जो हो सकता था, बट हुआ नहीं, अगर ऐसा होता, तो ऐसा हो जाता, यह examples आपने सुने होंगे, अगर मैं चिडिया होता, तो उड़ जाता, if I were a bird, पहुत जल पढ़ेंगे, अगर आप प्रीमेर नहीं देख रहे हैं, एक बाद प्लेस चेक कीजएगा, अगर मैं चिडिया होता, तो उड़ जाता, बट मैं उड़ नहीं सकता, तो यहां लिखा जाता है, if I were a bird, पढ़ा होका सबने हैं, हम पढ़ेंगे बहुत जल, I would fly, ना कि I will fly, past की वो hypothetical condition, वो unreal situation जो हो सकती थी, बट नहीं होई, step by step इन सारे शब्दों का जिकर करते हैं, the very first one, use of past form of will English में would इस्तमाल करते हैं, examples आप बोट पर देखेंगे, verbal सुन लीजेगा, कि हाँ जब sentence present में है, he says, s-a-y-s के लिए कह दीजे, that he will go there, तो यह तो सही है, वो हमेशा कहता रहता है कि वहाँ पर जाएगा, he says that he will go there, will, ठीक है, लेकिन narration, जब-जब starting past में है, he said to me, his brother will come tomorrow, he said to me, his brother will का past would हो जाता है, tomorrow का हम next day भी करते थे, याद होगा आपको, तो अकसर उन statements में, जिनकी starting ही past में है, वहाँ पर अगर will लिखा है, तो वो error detection का हिस्सा है, वहाँ पर आप will का would कर दीजेगा, common sense से बार-बार कह रहा हूँ, जैसे make a might, can का code, will का would लिखा जाता ह दूसरा आपसे mark किया था कि past habit के लिए, मैं थोड़ा इसी को emphasize कर लो, सबसे अच्छी चीज मुझे यही लगी, तीन दिन पहले तक मुझे भी याद था, पढ़ा था किताबों से, ऐसा होता है, आप मैंसे majority मुझसे इसी लिए जुड़ी हुई है, because मैं reason mark कर देता हूँ, ऐ इसा होता है, ठीक है, वो तो सब लिखते हैं, क्यूं? तो मैं बहुत अच्छे example दिख रहा हूँ, बोलना चाहूँगा आपको काफी महनत करने के बाद यह सीखा, कोशिश कीज़ेगा, उस समझ से आप इनको समझ पाए, और वाइस रटने के लिए English की vocabulary या GS काफी है, काफी research की है, और उसका result आपको देखा रहा हूँ, English में will का इस्तमाल भी habit के लिए कर सकते हैं, ये कोई book में शायद आपको नहीं मिलेगा, English में will का इस्तमाल भी habit के लिए किया जा सकता है, सर वो तो future tense होता है, I will go to Delhi में Delhi जाओंगा, ये habit कहाँ पर है, वो तो shopping करने जाना मैं जाओंगा, judge कीजेगा in example से, वो गाय ने मुझे मारा, तो आप उसके पास गय थे, हाँ गया था, कुछ किया, हाँ मैंने थोड़ा सा उसको सीम पकड़ के, यार, अगर गाय को परिशान करोगे, तो वो तो मारेगी, listen to me please, अगर गाय को परिशान करोगे, इस तरह उसको परिशान आप करेंगे, ऐसा वैसा करते हैं, तो of course वो तो मारेगी, ये future नहीं है, कि वो मारेगी, अभी तक उसने मारा नहीं है, ये गाय की आदत है, दुबारा बात करते हैं, गाय ने किसी को मारा, मैंने उससे पूछा कुछ किया था, आपने हाँ यार, वो थोड़ा सा उसके सिंग खीच दिये थे, इस तरह से ये कर दिया था, तो भाई सीधी सी बात है, अगर किसी गाय को आप परिशान, किसी इंसान को भी परिशान करोगे, तो वो आपको गाली देगा, इसमें कोई नई चीज नहीं है, ये future का incident नहीं है, कि ऐसा होगा, बट ये habit मार्क करत है, यार वो मैंने कागज उसमें डाल दिया, वो गल गया पूरा सा, तो किसी बच्चों जैसी बात कर रहे हैं, पानी में अगर आप कागज को डाल कर रखते हैं, तो वो तो फट जाएगा, ये future tense नहीं है, ये habit है, ऐसा हमेशा होता है, एक बार का नहीं है, कि मैं दिल्ली जाओंगा, वो कल हमारे घर पर आएंगे, ETC, समझ रहोंगे शायद मेरी बात को, best example जो मुझे मिला कि अगर आप किसी गाय को परिशान करते हैं, तो वो आपको लात मारेगी, ये उसकी habit है, मेरी हिंदी इतनी strong नहीं है, कि मैं इन शब्दों को हिंदी में आपको बोल कर द बना हुआ है, चोटे-चोटे आपने बना रखा है, उसको आप अगर पुश कर देते हैं, तो वो तो गिरेगा, ये future नहीं है, लेकिन ऐसा हमेशा होता है, तो ऐसी चीज़े है, future में habit दिखा सकते हैं, अभी देखना, हर रोज का यार उसका, अभी देखना आएगी, फिर चाए पिएगी, फिर चाट चीज़ें बाते करेगी, फिर चली जाएगी, हर बार का उसका यही है, आएगी, future नहीं दिखा रहा हो, लेकिन habit दिखा रहा हो, फिर बाते करेगी, फिर ऐसा होगा, फिर ऐसा, कोई गाड़ी कह दीजे इंडिया में, कि इस train का क्या है, वो तो ह sentence past में है, तो फिर will का would हो जाता है, और वो would past की habit दिखा सकता है, आशा करता हूँ, मैंने बहुत कुछ बोल दिया है, ये काफी research के बाद मिला, books का हिस्सा इतना नहीं होता है, कि एक दो किताबों में ऐसा लिखा है, कहां पढ़ा सर आपने है, तो दो book के नाम मैंने बता द होती है, अगर आप किसी को परिशान करेंगे, तो वो आप से कुछ कहेगा, सिधी सी बात है, future नहीं है, habit दिखाते हैं, यार मैं सुबह उठा, मैंने देखा, बहुत सारी sunlight मुझे दिख रही थी, तो भाई 6-7 बजे के बाद उठोगे तो sunlight ही दिखेगी, दिखेगी, बट ये रोज का है, future एक बार का नहीं है, तो ऐसे कई statements में हम will का इस्तमाल कर लेते हैं, जो obvious है, notice नहीं करते हैं, क्योंकि books नहीं पढ़ाती हैं, इसलिए, पर किताब में रूल लिखा होता है, would का इस्तमाल past की habit के लिए करते हैं, अब ऐसी statement को अगर मैं past में define कर दूँ, कि ज दिखाने के लिए कर लेते हैं, तो आप जैसे भी समझे हो, live class में के पूछ पाऊं वापस, समझा दीजे, अगर नहीं समझ मैं हो, doubt लिख लिजेगा, comments में आप लिख सकते हैं मुझे, लेकिन कोशिश की बहुत बहतर दिखाने की, हमारी books में तो rule लिखा होता है, would का इस्त form of will, would होता है, he said, he would go there, past की habit दिखाने के लिए would का इस्तमाल करते हैं, ये तो हम सब जानते हैं, और बहुत अच्छी चीज है, कई exams में, please के combination के लिए would और could ही options में pick किये जाते हैं, मैं इनी भातों को कह देता हूं, मैं personality आओंगा, थोड़ा tone से बोल रहा हूं समझाने के मैं personality आओंगा, तुम आओगे, मेरे कोई politeness नहीं इस चीज में, तुम नहीं आओगे, तो ठीक है, मुझसे मिलने आओगे, तो ठीक है नहीं तो फिर मैं वहाँ चला जाओगा, आओगे, इसमें politeness नहीं है, will you come, politeness नहीं है, will you come, लेकिन उनी शब्दों को मैं ऐसे भी बोल सकता हूँ, यार मैं personality आ रहा हूँ, आप मुझसे मिलने आएंगे, यह politeness है, शब्द वही है, आप मुझसे मिलने आएंगे, आप मुझसे मिलने आएंगे, एक future दिखाता है, आएंगे या नहीं आएंगे, एक में politeness भी है, जो please की साहता से भी mark की जाती है, तो will you come, सिर्फ interrogative है, पूछा है, हाँ या ना, आएंगे, नहीं आएंगे, would you come, politeness के साथ है, ठीक वैसे ही जैसे present tense में भी, आप इसे polite form में request कह दो, या फिर wish करने के तौर पर भी कहते हैं, अब, sir मैं कुछ पूछना चाहूंगा, I, पूछना चाहूंगा, future है, लेकिन मैं नहीं कहूंग I will like to say something, हमारी native tongue पर भी हम यही कहते हैं, आदत है, पढ़ा है बच्पन से, I would like to say something, because politeness उन शब्दों में है, sir he'll go there, वो जाएगा वहाँ पर, इसमें कोई politeness नहीं, बस inform कर रहा हूं, वो चला जाएगा, आप परेशन मत हुएगा, लेकिन अगर वही मुझे politeness दिखानी हो Sir, वो भी हमारे साथ चलना चाहता है, तो He will like to join us, ना ना सर सुने माकवर रगता है, He would like to join us, अच्छा आप घर पर आरे, बैठिये बैठिये, क्या लेना चाहेंगे, क्या पसंद करेंगे, ठंडा लेंगे या गरम लेंगे, पूछा है, politeness के साथ में, ठंडा लेंगे, है त पूलाइटनेस दिखाता है, इसलिए आपने वोड का अस्तमाल, पूलाइटनेस के लिए किया था, फूर्थ टर्म जो आप से माक किया था, विश और पूलाइटनेस मैं इसी में आड कर दी, एक और फॉर्म था सब्जंक्टिव, जो बहुत जल्दा आप वीडियो के साहरे दिखेंगे, पास्ट की अन-फुल्फिल्ड डिजायर को दिखाने के लिए भी वोड का अस्तमाल किया जाता है, एक स्टेटमेंट इलिकीजिए जो पॉसिबल है, देखो, अगर मेहनत करते हो, वैसे एक कंडिशनल स्टेटमेंट होते हैं, कही लोग जानते होंगे आप में गिव यू, फ्यूचर तो होई नहीं सकता, मैं राजा होई नहीं, अब तो नहीं हूँ, पास्ट की बात जब हो रहे हैं, तो मैं राजा था नहीं, अगर मेरा जन्म 2004 में हुआ होता, तो मैं वहां रहता, तो I will, ना I would ही आपको लिखना होगा, और ये सेंटेंस अच्छली होती, तो पास हो गए होते, प्रैक्टिकल वर्ड्स नहीं सुन लिजेगा, अगर आप मेहनत करते हैं, आप पास हो जाएंगे, If you work hard, you will succeed, अगर मेहनत करते, तो पास हो जाते, If you worked hard, you would succeed, और अगर मेहनत की होती, तो पास हो गए होते, If you had worked hard, you would have succeeded, जरा इनहीं सारे की सरह से किन-किन variations में किया दाता है, हाँ, हमेशा की तरह advanced last में रहेगा, तो एक structure में नहीं छुपा रखी है, जो आप last में ही देखेंगे, आए कुछ examples देखते हैं, चले, जो आपको समझाया, जरा उनहीं के कुछ examples को board पर देखते हैं, The very first one, he said that past से starting है, competitive English चाहे वो कोई भी exam क्यों नहीं हो, state level examinations, SSE, bank या cat की भी बात की जगा, इस तरह की errors काफी बार कूछी जाती हैं, SSE के बहुत सारे बच्चे मुझ से connected हैं, SSE, CGL tier 2 में आज भी statement past में देकर आगे किसी present की verb को, मैं नहीं कहा will और would use करते हैं, इस MR से भी वो लोग आपसे error पूछ लेते हैं, starting past में हैं, तो आगे have कैसे आ गया, head लिखना होगा आपको, इस बात का विशेश ध्यान रखेगा, लगबग हर examination में पूछा जाता है, कुछ glance में इसी वीडियो के सहारे, He said that past है, रमन will do this, तो माफ कीजए, अगर ये present में होता, तो सही है, बट उसने कहा था, याने बात past की है, और past की बात के लिए, will का past form अगर लिखेंगे, तो वो हमेशा would लिखा जाएगा, ध्यान दीजेगा, ये formal part है, exam और हम लोग native speaker नहीं है, किसी condition के बाद, मैं पहले बोल दूँ इस चीज़ को, अगर वो बात past की है, बट वो अभी तक हुआ नहीं है, कभी होगा, तो life में कभी आपको वहाँ will भी लिखा मिल सकता है, जैसे for example, आज policies जिस तरह आती हैं, कि एक policy आई है, कल प्रधानमंत्री जी ने कहा, 2025 तक ऐसा हो होगा, तो तो होगा न, 2025 अभी आई नहीं, 2020 चल रही है, इस case में past में, starting में भी future आ सकता है, will, shall, सब आ सकते हैं, तो किताबों के rule exam में काम आ जाते हैं, life में तो भाशा है, logic काम आता है, daily के words है, लेकिन हाँ, अगर exam में error detection है, तो आपको यही follow करना होगा, फिर वा नहीं क ठीक है, अची बात है, अब तक तो past हो चुकी होगी न, हम लोग नहीं वादा करते हैं, खुझ से, इस semester में प्रण लेता हूँ, कि मैं first आ कर दिखाऊंगा, चार दिन पड़े, फिर वो notes रखती जाते हैं, छोड़े यार, next time में देखेंगे, तो मैंने आठवी class में कहा था कि इस साल में first लेकर आऊंगा, तो वो 15 साल पहले हो चुका, मेरा आठवी class हो गई, उस case में आप इसे feature में नहीं दिखा सकते हैं, आपको वहाँ पर, past ही mention करना होगा, will का past form would से mark करते हैं, तो he said that Raman would do this, she said that Noor would surely pass, because Noor pass हो चुकी होगी अभी तर, past form of will, would का, past form of will, would जो आ होगा, I'm sure used to का जो था, आपने नहीं देखा है, देख सकते हैं, same formulation में आप इस चीज़ का भी ध्यान रखेगा, I would go to school, मैं school जाया करता था, अब यह भी समझा है था, काफी मेहनत करने के बाद, कि जिस तरह will से भी habit हो सकती है, would से past की habit दिखाई जा सकती है, तो इसका same मतल है, I used to go to school, हम लोग school जाया करते थे, SEC के कई close test में, bank में तो बहुत obvious है, because अकपारों से post ली जाती है, आप पाएंगे would लिखा होगा, पूरी कहानी past की चल रही है, अब वहां future कैसे आएगा, तो वो लोग सुबह घूमने जाया करते थे, एक दिन ऐसा हुआ, फिर ऐसा हु मैंने कहीं लिखा होगा, we would go for a morning walk, तो हम लोग जायेंगे, हम लोग जाया करते थे, यह past form है, would का, जो past की habit को दिखा सकता है, just like used to in English, तो I would go to school, जाया करता था, अब नहीं जाते, he would come and sit for hours, हाँ यार वो भी कभी दिन थे, घर पर आता था, घंटों हम लोग बैठते थे, आज उसकी जॉब लग गई है, वो वहाँ पर है, मैं यहाँ पर हूँ, ETC, तो he would come, आएगा, ना, future नहीं है, past habit है, वो आया करता था, he used to come and sit for hours, आता था, बैठता था, बाते होती थी, ETC, we would go for a walk, हम लोग school जाया करते थे, हम लोग सुबह घुमने जाया करते थे, आज कल नहीं जा पाते है, मैंने एक वीडियो में मुझे याद है, आज 20, आज की ही रात को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, साड़े तीन बुझे, 20 नहीं, 3rd of August 2020, 3rd of August आज है, coronavirus की वज़े से बहुत जगे, lockdown है, थोड़ा बहुत खुल चुका है, लेकिन teaching तो अभी भी आन नहीं है, coachings और institutes, schools, colleges भी आन अभी तक नहीं है, एक दिन था या कुछ दिन थे हम सारी, ऐसे भी दिन थे जहां पर हम सुबह उठकर 7 बज़े class लेने जाया करते थे, अब नहीं जा पाते, हम लोग बिना mask पहने कहीं पर भी घूमते थे, अब नहीं घूम पाते, तो we would do this, we would do this, we would do this, past habit दिखाने के लिए, would का अस्तमाल किया जाता है, if I were a bird, I would fly, जो आप से कहा था, past की subject, ये तीन चीज़े मैं mark कर चुका हूँ, will का past, would है, शुरू के दो examples में, used to के तौर पर past की habit दिखा सकते हैं, इन तीन examples में, और नीचे के दो आपका mark की हैं, जो बहुत detail में अगर मेरे हाथ, for example, कप्तानी होती, तो इंडिया जीत जाती, for example, अगर मैं वहाँ पर होता ना, उस ball पर, जैसे विरंदर सहवाग, अगर इस ball पर मैं strike पर होता, तो ये तो छककई होती, ये ball होती, तो ये तो फिर चौकई ही जाती, लेकिन मैं वहाँ पर नहीं था, तब ह ये kalpnik statement कहे जाते हैं, और past की unfulfilled desire को दिखाने के लिए, जो होना चाहिए था, या हो सकता था, बट नहीं हुआ, sir, वो file चाहिए थी, देखो, कल आ जाते तो मैं दे देता, sir, कल तो नहीं आ पाए, तो I'm sorry, वो तो जमा हो गई, कल आप आ आ जाते, तो मैं आपको दे देता मैंने देने की मैंना नहीं कही, लेकिन हा, मैं दे देता, अगर आप आ जाते, बट आप आए, नहीं, I would give you लिखा जा सकता है, तो subjective form वो ऐसा unreal past, जो होना चाहिए था future में, बट नहीं हो पाया, को दिखाने के लिए भी would का अस्तमाल करते हैं, तो quick recall slide का, past की statement starting हो, will की का, will का past would हो जाता है, आप habit दिखा सकते हैं, हम लोग school जाया करते थे, वो घंटाओं घर पर हम लोग बातें करते थे, हम लोग सुबह घुमने जाया करते थे, class लिया करते थे, बिना mask के घुमा करते थे, ETC, और अगर ऐसा होता, तो ऐसा हो जाता, लेकिन ऐसा हुआ ही नह अगर light आज आती उस वक्त, अगर electricity connection हो जाता, तो मैं उसी वक्त class ले लेता, बड़ शायद नहीं आ पाई, मैं class नहीं ले पाया, तो ऐसा होता, future था, but couldn't happen, नहीं हो पाया, उस unreal imagination के लिए भी would का अस्तमाल करते हैं, आप नहीं लिखे, next slide में कई और examples, कुछ और examples देखे, जी, जो आप से कहा था, last slide में तीन मां कर दिये थे, दो जो और uses हैं, इस slide में उनके examples देख ली जगा, एक advanced चीज तो last में ही रहेगी, ठीक है, so, would you like to have a cup of coffee, आप coffee पियेंगे, request है आप से, politeness है मेरे शब्दों में, अगर आप, first video में समझाया था, models का इस्तमाल किस तरह करते हैं, basics के साथ के models के साथ वीवन आती है, और models subject पर depend नहीं करती, कि models express mood, तो आप में से कई लोगों के questions रहते हैं, comments रहती हैं, queries रहती हैं, सर कहां पर will use कर, एक video सर उसका बना दीजएगा, will versus would का, acceptance सबका है, आप सबके शब्दों की value है मुझे, but models express mood अगर आप clear रखते हैं, तो मेरी पहली line में दोनों चीज़ें आ सकती हैं, नजरिया क्या है बात को कहने का, coffee लेंगे, जैसे एक छोटा सा example देना चाहो, इंडिया में हम लोग पंगत होती है, होती सब जगे होगी, आप लोग अलग अलग जगे से हैं, बट पंगत में जिस तरह खाना खेलाया जाता है, कहीं ने कहीं देखा तो होगा, टीवी में तो देखा होगा, अगर वहाँ पर नहीं होती, वहाँ पर कुछ लोग आते हैं, जो आप से बहुत request करके पूछेंगे, सर एक पूड़ी और रख दूँ, एक पूड़ी और रख दूँ, वो वुड़ का इस्तमाल करते हैं, कुछ लोग आते हैं, पूड़ी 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 इस तरह से बस पूल के और निकल लिए, वो कोई request नजर नहीं आती, कितना road इंसान था, वो ठीक है, उससे ले लेंगे, ये सारा नजरिया चेंज होता है, तो आप अगर बोलें, सर इसमें will भी तो आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है, politeness हटा दीजे, ये नजरिया हटा दीजे, model चेंज हो जाएगी, because model का काम हमेशा नजरिया दिखाने का है, तो आप इनमें से किसी भी statement में will लिख सकते हैं, otherwise will लिखा जा सकता है, बर preference मत रखेगा, ऐसे statements में हम लोग would ही लिखते हैं, because जब किसी को offer करते हैं कोई चीज, तो preference के तौर पर ही mark किया जाता है, would you land me some money, अब मैं उसको हग से बोलता हूँ, पैसे दे, उधार मुझे, क्यों भी, मुझे request करनी पड़ेगी, कुछ पैसे उधार मिल सकते हैं मुझे आप से, request है, would you land me, will you में तो समने वाला money कर देगा फिर आप से, तो would you land me some money, कुछ पैसे आप मुझे उधार दे सकते हैं, would you please help me, कई जगा पर आप would के साथ please पाएंगे, कई जगा नहीं भी पाएंगे, it's all okay, examinations में, SSC और state level exams में, अगर fill up में models पूछ ही गई हैं, और please है, तो मैं can और could के वीडियो में आपको पढ़ा चुका हूँ, आपको याद होगा, वापस कह दूँ, English में could और would का अस्तमाल, polite form of request दिखाने के लिए करते हैं, हिंदी में तब भी समझाया था, आज वापस समझा दूँ, आप मेरी ले glass पानी ला सकते हैं, can का अस्तमाल करोगे, ability दिखाएगा, can you bring me a glass of water, हाँ ला सकता हूँ, तो लाने के लिए नहीं बोला, ला सकता हूँ, capable capable हूँ, आप गाड़ी चला सकते हैं, हाँ, चला सकता हूँ, पर चला के नहीं ले जाओंगा, लेकिन अगर request करनी है, तो can you ना होकर could you लिखा जा सकता है, सकता हूँ, हिंदी दोनों के सेम है, और एगलास पानी ले आएंगे, future, अगर question है, will you, अगर politeness है, would you, तो could और would, ज option में एक ही होता है, यह नहीं सर, दोनों दियें, फिर कौन सा आएगा, को लोग भी पड़े लेखें, जो paper बनाते हैं, would you please help me, क्या आप मेरी मदद करेंगे, please, तो उस case में हमेशा polite रहते हैं, would का अस्तमाल कीज़ेगा, I would like to say something, इसे कई वुक्स में wish की तरह लिखा जाता ह है, लेकिन ठीक है, यहां भी तो politeness है, सर अगर आपको objection ना हो, मैं अपना मत रखना चाहूं, I would like to say something, will like to, will be awkward, सुना भी आपने नहीं होगा, she would like to join us, अरे वो भी हमारे साथ चलना चाहती है, यह wish है, proposal भी कहा जा सकता है, अपने विचार किसी के सामने रखने के लिए, मै मैं अपने शब्दों को आपके सामने रखना चाहूं, तो वो भी चलना चाहती है, वो लोग भी हमको वहाँ जॉइन कर सकते हैं, ऐसे statements में आप proposal रखते हैं, wish रखते हैं, और simplicity में कहा दीचे हो, politeness रखते हैं, आप will की जगह, would का स्तमाल कीज़ेगा, I would be glad to help you, अरे आपक I would be glad to help you, आपकी मदद करने में मुझे बहुत खुशी होगी, ऐसे examples में आप politeness दिखाते हैं, firm द्रण होकर ये चीज़े नहीं कहते हैं, आपकी मदद करने में मुझे बहुत खुशी होगी, वो हमेशा simplicity दिखाती है, और उस politeness को दिखाने के लिए हमेशा would का स्तमाल एक चीज़ जहन रखेगा, ये common रहे होगे examples, ये भी common होगा कई लोगों के लिए, कई लोग नहीं जानते के English में कई बार would खुद से वो politeness रखता है, तो आपको like to लिखने की जरुरत नहीं है, मतलब I would like to say something को लिखा जा सकता है, I would say something का मतलब एक ही है, I would like to say something, I would say something, both are the same, कई बार वो like to को drop करके direct verb लिख देते हैं, because would का इस्तमाल politeness के लिए करते हैं, यार मेरे को भी जानना है अपना future, मेरे साथ क्या होगा ETC, कोई बिता दो तो यार, please यार मैं भी जानना चाहूँगा, politeness है, rude नहीं हूँ मैं आप से, I would like to know my future, को in short लिखा जा सकता है, I would know my future, मैं भी जानना चाहूँगा, जैसे I would like to say something, को लिखा जा सकता है, I would say something, because I will say something, मैं भी बोलूँगा देख लेना, तुम लोग जा रहो, मैं भी चल रहो, मैं बोलूँगा, I will say something, I would like to say something, तो I would say something, यार मैं कुछ बोलना चाहूँगा, English मैं like to को आजकल drop करके, directly would के साथ विवन दे देते हैं, जो उसी politeness को दिखा सकता है, जराइन slides को देखिए, कुछ और discuss करते हैं, कि English मैं would का स्तमाल, आप question पूछने के लिए करते हैं, लेकिन politeness दिखाने के लिए, रात को भी electricity पीछा नहीं छोड़ती, Okay, so I was saying कि in terms के साथ मैं, proposal रखने के लिए, wish करने के लिए, polite form of request के लिए भी would का स्तमाल कर सकते हैं, क्या आप एक cup coffee लेना चाहेंगे, ये लेना चाहेंगे, वो लेना चाहेंगे, मुझे कुछ पैसे दे पाएंगे, देना चाहेंगे, ETC, would you land me some money, कुछ पैसे मुझे होदार मिलेंगे future, but polite form में है, would you please help me, would का स्तमाल आप polite form of request के लिए करते हैं, पूरी slide में indirectly वही चीज है, would का combination please के साथ, और could का combination please के साथ, polite form of request को मा कर सकता है, मैं कुछ कहना चाहूंगा, को दो तरह से लिखा जा सकता है, pretty formal, I would like to say something, जिसको सब जानते हैं, बट कभी लिखा मिले I would say something, same meaning रखता है, she would like to join us, वो भी हुआरे साथ चलना चाहती है, और आपकी मदद करने में मुझे बहुत हुशी होगी, मुझे भी अपना future जानना है, मैं भी जानना चाहूंगा, all these words can be used out there, आप इने लिखिये, थोड़ा सा और देखते हैं, बशरते, electricity, फिलिय अपना हो बशरते बड़िये ज़रा इन एक्जेम्पल्स को देखिए, हम्बल रिक्वेस्ट के साथ सर प्रप्रपॉजिशन के वीडियो डालिए, सर कंजंक्शन के वीडियो डालिए, आप कह देते हैं कोई परिशानी नहीं है, इस वीडियो में शायद आप समझें, टो दो पांच मिट के वीडियो रिकॉर्ड करने में टाइम नहीं लगता है, कई बार परिशानीय होती हैं, जो आप लोगों को स्क्रीन पर नहीं दिखती हैं, अगर सपोर्ट रहेगा, अंडर्स्टैंडिंग रहेगी, तो यह सफर आगे और बहतर चलता रहेगा, थैंक्स अलॉट, इतने डिस्टर्बिंस के बाद मैं खुद बूल जाता हूँ, क्या पढ़ा रहा था, एक कुछ advanced है, तो कुछ अच्छा होना चाहिए, यह कहीं से मुझे मुझे मिला, verify किया, बहुत standard book थी, अच्छा लगा, आपसे वापस share करना चाहूँ, कि English में would का स्थमाल possibility के लिए, नहीं सुना सर, वो तो may or might का करते हैं न, एक और word था जिसको mark किया था आपको, और लगभग किसी शब्द को हमेशा यूज करते आए हैं, for possibility, ध्यान दीजेगा, कुछ example उसी form में आपको लिखे हैं, grammatically verified हैं, से लिए पढ़ा पा रहा हूँ, वो shirt कितने की होगी यार, वहाँ अच्छी लग रहे हैं न, छोड़ वे, तेरी पहुंच से बाहर है, महंगी होगी, महंगी होगी, future नहीं है, संभावना है, शायद महंगी होगी, बताओ, इस shirt की कीमत कितनी होगी, होगी यार, कुछ 1500 के आसपास, 1500 के आसपास होगी, ये surety नहीं है, will, मैं वाँ जाओंगा, ये अंदाजा है, यार, वो, वो, इनसान दिख रहा है, बता, उसकी age कितनी होगी, वो 65 का है, लगता है, बिल्कुल नहीं, तो उसकी age क्या होगी, और आप अंदाजा लगा कर ही बोलते हैं, होगी, और कुछ 50 के आसपास लग रहा, मुझे 50-55 क्या आसपास होगी, ये अंदाजा है, future statement नहीं है, इंग्लिश में, हाँ जी, काफी मेहनत की, मैंने पिछले कई दुनों में wood के लिए, जिससे आपको वो example mark हिया था, कि अगर गाय को आप मारते हैं, परिशान करते हैं, तो वो भी आपको परिशान करेगी, ये फितरत है, habit है, habits के लिए भी will, या past form में wood का अस्तमाल करते हैं, जितना देखें, भाषा उतनी wide हो जाती है, इनी टर्म से कहना चाहूं कि English में wood का अस्तमाल, possibility के लिए भी करते हैं, और जो हिंदी के examples आपको माग किये, महंगी होगी, यार कबसे phone लगा रहा हूं, उठाई नहीं रहा, हो सकता है, सो रहा हो शायद, सो हो सकता है, सो रहा होगा, सो रहा होगा शायद, अब ये possibility आप दिखाते हैं, सो रहा होगा, इसलिए phone नहीं उठा रहा है, अच्छा exam में होगा, अभी तो वो class में होगा, पता चला भई सब class ही नहीं गए थे आज, who is she, कौन है वो, वो देखना, उसके साथ में कौन है, अरे उसकी बेहन होगी, you're not sure, बेहन है या फिर नहीं है, फिर भी आप एक possibility, अंदाजे के तौर पर कह देते हैं, अरे उसकी बेहन ही होगी या, she would be her sister, इसे आप present में भी लिख सकते हैं, उसकी बेहन हो सकती है, वो may और might से बना दीजे, लेकिन अगर मुझे वो future वाला sense देना हो, जिसको हिंदी में हम गागी ये से दिखाते हैं, वो हमेशा would से ही दिया जाता है, तो वो यार मेरे साब से उसकी बेहन होगी, possibility है, surety नहीं, future नहीं के बेहन होगी, damn sure, बताओ जरा इस shirt की कीमत कितनी होगी, होगी कुछ 1500 के असपास, 1500 होगी, आपको examples दे चुका हूँ मैं, ये possibility है, it would be rupees 1500-2000 जो आप कहना चाहें, और उसकी age, मेरे साब से तो 16 साल की होगी और जादा नहीं हो सकती, she would be 16, that's your possibility, ना कि किसी भी तरह के future को मा किया है, तो English में would का इस्तमाल, possibility के लिए भी करते हैं, ये मेरे लिए भी नया था, हिंदी में हम लोग सब बोलते हैं, कभी notice नहीं किया, कि यार ऐसा बोलते हैं, तो वो शायद अगर ऐसा है, तो होगा ऐसा, हो सकता है, वो आप possibility मा करते हैं, पर लिखित में देखा, आपको पढ़ाया, जरा in words को मा किजे, इस वीडियो को finish करना चाहूँगा, चरी तो इस वीडियो के सारे आपको काफी सारे usage, wood के mark किये, और पीते कुछ दूनों में research करके, कुछ extra चीज़ें जो मैंने सीखी, वो भी आपको यहीं पर mark कर दी, प्लीज यहान रखेगा, वोड का इस्तमाल, past form of will के लिए करते हैं, ठीक वैसे ही जैसे can का could, make a might और shell का should इस्तमाल करते हैं, तो जहाँ पर statement starting में ही past में हैं, वहाँ पर will की जगह would prefer कीजेगा, वोड को आप past habit दिखाने के लिए भी इस्तमाल करते हैं, तो जो चीज़ें past की habit दिखा सकती हैं, used to की सहायता से लेखे गए काफी statements को वोड से भी लिखा जाता है, I used to go to school, जाया करता था, I would go to school, जाया करता था, polite form of request करने के लिए भी would का इस्तमाल किया जाता है, आप क्या लेना चाहेंगे, अच्छा, आप मेरे साथ वहाँ पर चलेंगे, आप आएंगे कभी वहाँ पर, आप coffee लेना पसंद करेंगे, आप request करने के लिए would you help me please, जैसे शब्दों का इस्तमाल करते हैं, यही चीज़ दिखाता है, किसी hypothetical condition को जो हो सकती थी, बट नहीं हो पाई, अगर मैं राजा होता, तो ऐसा कर देता, बट ऐसा नहीं हो पाई, अगर मैं चडिया होता, तो ओड जाता, ETC, और जो last मैं सीखा, वो आपको mark किया, अभी ते कुछ दुनों में, कि would English में possibility भी दिखाता है, बता बहुत सारी है, humble request है आप सभी से, कि आप patience रखेंगे, तो मैं भी दिल से पढ़ा पाऊंगा, proposition का वीडियो, conjunction का वीडियो और नहीं है मेरे घर पर, और शायद इस वीडियो में कुछ hiccups mark किये, इस तरह की परेशानिया आती रहती है, it's not that easy, जो आपको screen पर दिखता है, व चाहे वो grammar हो, noun, pronoun, adjective, verb, adverb, etc, आप चेक कर सकते हैं, चाहे वो vocabulary हो, आपके one words, antonyms, synonyms, idiom phrases, root words की सहाता से, एक vocab की playlist है, चेक कर लीजेगा, और RC, parisambles, close test, unseen passage, ऐसी भी playlist है, अगर आप किसी exam की त्यारी कर रहे हैं, एक बार उन्हें भी चेक कर लीजेगा, couple of notifications के साथ, मे same handle है, couple music boy, Instagram पर मैं daily vocabulary update करता हूँ, word of the day, उसका fanatic symbols, Hindi meaning, description, adjective, noun, verb है, क्या है, example, statement और antonyms, synonyms के साथ में, तो आप Instagram पर जरूर follow कर लीजेगा, vocabulary, daily, step by step, थोड़ी-थोड़ी करके enhance करने के लिए, आप मुझे, telegram पर follow कर सकते हैं, same handle से, English by Kapil Dev Sharma, मेरी classes के notifications, काफी सारे test papers की PDF, या जो कुछ भी extra stuff है, वहां से ले लीजेगा, और अपनी doubts भी उसी group में पूछ सकते हैं, तो channel as well as group, telegram पर with the same name, English by Kapil Dev Sharma, same handle Facebook पर है, आप चाहें तो like कर सकते हैं, और Unacademy पर plus educator हूँ in the banking stream, तो अगर आप banking के हैं, तो शाम सारे साथ बजे मेरी daily class रहती है, वहां आप स मिलते हैं, और इसके अलावा किसी भी stream का subscription लेने से पहले, Unacademy, India's largest and cheapest, जहां पर आप एक बार pay करने के बाद, किसी भी teacher से उस stream में कितने भी number of hours पर सकते हैं, और मेरा code use करके flat 10% discount use कर सकते हैं, pretty simple, K-A-P-I-L-S-I-R, this is Kapil Dev Sharma, always welcome to my YouTube channel, English by Kapil Dev Sharma, need your support, encouragement and patience, thanks a lot, बहुत बह जुक्या,